हलो फ्रेंड्स नीट्वक्रेशन चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम तोरन बनाना सीखेंगे जिसके लिए हमने फोर प्लाई की उनली है और दस नमबर की क्रोशिया तो फ्रेंड्स आपको मेरा या वीडियो पसंद आये तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें व बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफेकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं देखिए मैंने पिछले वीडियो में तोरन पट्टी बना रखी है इसमें आज हम नीचे डिजाइन बनाना सीखेंगे इस पट्टी का लिंक मैं ड सबसे पहले यहां हम इसे पट्टी में इसे जोडेंगे अब हम यहां पांच चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच पांच चेन बनाएंगे और इसमें हम एक सिंगल क्रोसिया बनाएंगे फिर से पांच चेन बनाएंगे अब चार चेन बनाएंगे दो चार फिर यहां ए एक सिंगल क्रोशिया, फिर से चार चेन, फिर यहाँ एक सिंगल क्रोशिया, फिर से चार चेन, फिर एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक सिंगल क्रोशिया, फिर से चार चेन, इस तरीके से हम यहाँ एक, दो, तीन, चार, पांच और एक, छे, छे टाइम, सिंगल क्रोसिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे चेन, और छे, सिंगल क्रोसिया, अब हम यहाँ साथ चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ चेन बनाएंगे उसके बाद ये वाला एक फंदा छोड़ देंगे हम बीच का और इस वाले फंदे में हम देखिए इस वाले जाली में फिर से एक सिंगल क्रोशिय बनाएंगे यहाँ पर हम साथ चेन बनाएंगे और बीच में एक छोड़ देंगे फिर इसके बाद इस वाले में हम एक सिंगल क्रोशिय बनाएंगे फिर से चार चेन बनाएंगे और छे चेन बनाएंगे, दो, दो, तीन, चार, और एक सिंगल क्रूज हिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, दिखे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक, साथ, साथ, टाइम सिंगल क्रूज हिए बनाएंगे, और फिर यहां हम दूसरा डिजाइन त्यार करेंगे, यह वाला, इसमें डिजाइन बनेगा, तो इसके लिए फिर से हम यहां पे साथ चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन चार, पांच, छे, साथ, साथ चेन बनाएंगे, और फिर से एक जाली छोड़के, दूसरा जाली में हम एक सिंगल क्रूज हिए बनाएंगे, फिर से चार चेन बनाएंगे, चार और फिर यहां एक सिंगल क्रूज हिए, फिर से चार चेन, फिर एक सिंगल क्रूज हिए, फिर एक से चार चेन, फिर एक सिंगल क्रोशिय, यहां भी हम साथ टाइम सिंगल क्रोशिय बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक साथ, साथ टाइम हम सिंगल क्रोशिय बना लेंगे, फिर यहां हम दो चेन बनाएंगे, और यहां बीच में एक सिंगल क्रोशिय बना लेंगे, फिर से चार चेन बनाएंगे, और यहां एक, तीन, चार, और यहां फिर से एक सिंगल क्रोशिय बनाएंगे, फिर से चार चेन बनाएंगे, फिर एक सिंगल कुरोसिया बनाएंगे, इसी तरीके से हम यहां तक सभी जाली में एक एक सिंगल कुरोसिया बनाते जाएंगे और चार चेन बना लेंगे, देखें मैंने यहां एक, दो, तीन, चार टाइम सिंगल कुरोसिया बना ली है, एक, दो अब हम यहाँ कोई चेन नहीं बनाएंगे और इसमें साथ जाली जो बनाए थे साथ चेन इसमें हम अब डबल क्रोसिय बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पात, छे, रिखे, छे टाइम हमने डबल क्रोसिय बना ली है अब हम इसमें 5 चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन बनाएंगे और फिर इसमें हम छे टाइम डबल क्रोसिय बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और फिर से हम देखे बिना कोई चेन बनाएंगे इस जाली में एक सिंगल क्रोसिय बना लेंगे फिर से चार चेन बनाएंगे और फिर इहाँ एक सिंगल क्रोसिय बनाएंगे चार चेन बनाके एक एक सिंगल क्रोशिय बनाते जाएंगे सभी जाली में इसके बाद फिर से हमारा यह वाला डिजाइन बनेगा यहां पर देखिए यहां हम फिर से छे टाइम डबल क्रोशिय बनाएंगे दो तीन चार पांट छे फिर पांच चेन एक दो तीन चार पांट और फिर छे टाइम डबल क्रोशिय एक दो तीन चार पांच छे और फिर इस जाली में एक सिंगल क्रोशिय इसी तरीके से आप अपने पट्टी के पूरे लाइन में कंप्लीट कर लेंगे फिर से चार चेन बनाएंगे और फिर इस वाले चेन में एक सिंगल क्रोशिय इसी तरीके से एक दो तीन चार टाइम सिंगल क्रोशिय बनेगा एक दो तीन चार पांच चेन बनेगा इसी तरीके से हम पूरा लाइन कंप्लीट कर लेंगे देखे सेम तरीके से फूरा लाइन कंप्लीट करने के बाद फिर से हम यहां लास्ट में देखे एक दो दो चेन बनाएंगे और फिर से दूसरी साइड आ जाएंगे और यहां हम फिर से इस चेन में एक सिंगल क्रोशिय बना लेंगे और फिर एक दो तीन चार चार चेन बनाने के बाद फिर एक सिंगल क्रोशिय फिर से चार चेन फिर यहां एक सिंगल क्रोशिय फिर से चार चेन फिर यहां एक सिंगल क्रोशिय फिर से चार चेन फिर यहां एक सिंगल क्रोशिय और अब हम यहां देखे यहां पाँच चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन बनाएंगे, और फिर इस जगह पे बीच वाले जाली में हम डबल क्रोसिय बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, चार टाइम डबल क्रोसिय बनाएंगे, फिर से यहां पाँच चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन बनाएंगे और फिर यहां हम चार टाइम डबल क्रोश यह बनाएंगे एक, दो, तीन, चार देखे, यह बिर्च वाले डिजाइन में और फिर से पांच चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच और फिर यहां हम एक सिंगल क्रोश यह बनाएंगे फिर अब चार चेन फिर यहां एक सिंगल क्रोश यह फिर से चार चेन फिर यहां एक सिंगल क्रोश यह चार चेन, एक सिंगल क्रोश यह, फिर से चार चेन, फिर यहाँ एक सिंगल क्रोश यह, फिर यहाँ हम पाँच चेन बनाएंगे, चार पाँच और फिर यहाँ बीच वाले डिजाइन में हम यहाँ चार टाइम डबल क्रोश यह बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और फिर पाँच चेन, एक, दो, तीन, चार, पाँच चेन, फिर चार टाइम डबल क्रोश यह, एक, दो, तीन, चार, और फिर से हम पाँच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, 5 chain बनाने के बाद फिर से हम यहां एक इस वाले chain में 1 double crochet बनाएंगे और फिर से 4 chain फिर एक single crochet इसी तरीके से हम पूरा line complete कर लेंगे देखें इस बार हमारा 1, 2, 3, 4 चार टाइम बनेंगे single crochet और 1, 2, 3, 4 चार जाली भी बनेंगे और 4 टाइम single crochet भी बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच सिंगल क्रोशिय बनेंगे, इसी तरीके से हम पूरा लाइन कंप्लीट कर लेंगे, जितनी भड़ी आपको गेट के पर्टी है, उतना बड़ा, उतना डिजाइन इस तरीके से बना के हम पूरा लाइन कंप्लीट कर लेंगे, पूरा लाइ फिर से चार चेनद, फिर चार चेनद, फिर यहां एक सिंगल क्रोसिय, 1,2,3,4 फिर 4 चेनद, फिर यहां एक सिंगल क्रोसिय, फिर यहां हम 5 चेन बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 5 चेन बनाने के बाद फिर से हम यहां बीच में 1, 2, 3, 4 4 डबल कुरोसिय बनाएंगे फिर से 5 चेन 2, 3, 4, 5 5 चेन बनाने के बाद फिर 4 सिंगल डबल कुरोसिय एक 2, 3, 4, फिर 5 चेन 1, 2, 3, 4, 5 5 चेन के बाद फिर यहां देखे इस जाली में हम फिर से एक सिंगल कुरोसिय बना लेंगे इसी तरीके से हम फिर से चार चेन बनाएंगे और फिर एक सिंगल कुरसिया देखें इसी तरीके से हम यहाँ चार चेन बनाएंगे यहाँ एक सिंगल कुरसिया फिर चार चेन यहाँ एक सिंगल कुरसिया और फिर पांच चेन बनाके इस वाले जाली में हम चार टेम सिंगल कु बनाएंगे इसी तरीके से जैसे हम यहां बनाएं इसी तरीके से हम पूरा लाइन का पट्टी में पूरा लाइन कम्प्लेट कर लेंगे पूरा लाइन लाइन कंप्लेट कर ली है यहां हम फिर से दो चेन बनाएंगे और फिर दूसरी साइड आ जाएंगे और यहां बीच में एक सिंगल क्रोशिय फिर से चार चेन फिर यहां एक सिंगल क्रोशिय फिर से चार चेन फिर यहां एक सिंगल क्रोशिय फिर से चार चेन यहां पाच चेन बनाएंगे अब पाच चेन बनाने के बाद देखे इन सभी के ऊपर इन सभी सिंगल क्रोशिय के ऊपर हम एक एक सिंगल कोर्शिया बनाएंगे, एक, बो, तिन, चार देखिए इन सभी डबल कोर्शिया के ऊपर, एक, अधान् दबल कोर्शिया बन 가서 बन गए हैं, चार डबल कोर्शिया के ऊपर, चार डबल को 즐व्य और फिर हम यहां बीच में फिर से चार टाइम डबल कोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर से यहां पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और फिर यहां पांच टाइम डबल कोशिया, एक, दो, तीन, चार, और फिर इन सभी के उपर एक एक डबल क्रोश यह, एक, दो, तीन, चार, और फिर से यहां हम पांच चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और फिर इस जाली में एक सिंगल क्रोश यह, फिर से चार चैन, यहां एक सिंगल क्रोश यह, फिर से चार चैन, एक, दो, तीन, चार, और फिर यहां एक सिंगल क्रोश यह, और फिर पांच चैन, तीन, चार, पांच, और फिर यहां इन सभी के उपर हम एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक, दो, केन, चार, और चार डबल क्रोशिया, यहां इस जाली में फिर पांच चैन, फिर चार डबल क्रोशिया, फिर इन सभी के उपर एक एक डबल क्रोशिया, चार, ती साइड भी आठ हो जाएंगे, इस साइड भी आठ और बीच में पांच चैन, फिर पांच चैन लेके इन सभी में हम एक-एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, सेम तरीके से हम पूरा लाइन कम्प्लीट कर लेंगे जैसे यहां बनाए उसी तरीके से हम पूरा लाइन कम्प्लीट कर लेंगे देखिए फ्रेंज हमने पूरा लाइन कम्प्लीट कर ली है देखिए अब फिर से यहां हम दो चेन बनाएंगे लास्ट में और फिर दुसरी साइड आ जाएंगे और यहां फिर से एक सिंगल क्रोशिया फिर से चार चेन फिर यहां एक सिंगल क्रोशिया और अब हमें यहां देखिए एक दो तीन चार पांच छेट साथ साथ चेन बनाएंगे और यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिय बनाएंगे, देखें इस डबल क्रोशिय के ऊपर एक सिंगल क्रोशिय बनाएंगे, फिर से साथ चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ चेन बनाएंगे, और फिर इस बीच वाले जाली में हम एक डबल क्रोशिय बनाएंगे 1, 2 दो डबल कुरोषिय बनाएंगे और फिर से यहां हम 7 चेन बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और फिर 2 डबल कुरोषिया 1, 2, 2 डबल कुरोषिया फिर से 7 चेन एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ और फिर यहाँ एक सिंगल क्रोशिया इस तरीके से फिर से हम यहाँ साथ चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ और फिर इस जाले में एक सिंगल क्रोशिया फिर यहां हम 4 चेन बनाएंगे 1,2,3,4 और फिर यहां एक सिंगल क्रोषिया फिर से 7 चेन 1,2,3,4,5,6,7 और फिर यहां एक सिंगल क्रोषिया इस डबल क्रोशिया के ऊपर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से हम यहाँ साथ चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, और फिर यहाँ एक सिंगल क्रोशिया, यहाँ हम इस जाली में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, फिर से 7 चेन, 4, 5, 6, 7 और फिर यहाँ 2 टाइम डबल क्रोशिया, 1, 2 फिर से 7 चेन, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 चेन बनाने के बाद, फिर देखिए यहाँ पे हम 1 सिंगल क्रोशिया बनाएंगे फिर 7 चेन बनाएंगे, फिर 7 चेन बनाने के बाद, इस जाली में 1 सिंगल क्रोशिया फिर 4 चेन, फिर इस जाली में 1 सिंगल क्रोशिया इसी तरीके से, सेम तरीके से हम पूरा लाइन कंप्लीट कर लेंगे सभी रिजाइन में इसी तरीके से हम chain बना के पूरा line complete कर लेंगे, पूरा line complete कर ली है, अब फिर से दो chain बनाएंगे और दूसरी side वापस आ जाएंगे, और यहां हम एक single crochet बना लेंगे इस chain में, देखिए यहां हमारा एक ही chain बचा है, और फिर से हम यहां, देखिए, यहां अ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 डबल क्रोशिया बन गए, अब हम फिर से यहां, एक chain बनाएंगे, और फिर इसी जगह, एक single crochet बना लेंगे, फिर इस वाले जाली में हम बनाएंगे, एक single crochet, फिर एक chain, और फिर 10 टैंड डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, 7, 8, 9, 10, 10 डबल क्रोशिया, फिर से एक chain और फिर एक single crochet, फिर अब यहां हम, रेखे बीच में, इस वाले जाली में, फिर एक single crochet बनाएंगे, फिर एक chain बनाएंगे, और फिर यहां हम, छे टैंड डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे टैंड डबल क्रोशिया बनाएंगे, और फिर यहां हम, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे, और इस वाले दो फंद्य के बीच, इसे इस तरीके से slip कर देंगे, फिर अब हम यहां, छे टैंड डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, और फिर एक सिंगल क्रोशिया, फिर इसके बाद यहां इस जाली में फिर से एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक चेन, और फिर यहां हम दस टैंड डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन, एक सिंगल क्रोशिया, फिर इसमें एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक चेन, और फिर उसके बाद यहां भी हम दस टैं डबल क्रोशिय बना ली है यहां भी 10 डबल क्रोशिय और बीच में दोनों साइड में एक एक सिंगल क्रोशिय अब हम देखे यहां पर 10 डबल क्रोशिय बन गए इस जाली में अब यह वाले बीच वाले जाली में हम एक सिंगल क्रोशिय बना लेंगे देखे और फिर यहां से ह हम यहां से शुरू करेंगे तो इसमें भी है अब हम एक के दस टैम डबल क्रोशिय बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नव, दस, दस डबल क्रोशिय बना लेंगे इसके बाद एक चेन बनाएंगे फिर एक सिंगल क्रोशिय फिर यहां एक सिंगल क्रोशिय फिर एक चेन और फिर यहां भी हम दस टैम डबल क्रोशिय बना लेंगे देखे यहां दस डबल क्रोशिय बनाएंगे इसमें देखे फिर ह हम ने इसमें भी 10 टाइम डबल क्रोशिया बना ली है और 1 सिंगल क्रोशिया फिर अब हम यहां बीच में बनाएंगे एक सिंगल क्रोशिया फिर एक चेन और फिर 6 टाइम डबल क्रोशिया एक दो तीन चार पांच छे चे टाइम डबल क्रोशिया इसके बाद तीन चेन एक दो तीन और फिर इस वाले चेन में हम इसे इस तरीके से स्लिप कर देंगे फिर से 6 चेन बनाएंगे छे डबल क्रोशिया एक दो तीन चार पांच छे डबल क्रोशिया फिर एक चेन और फिर यहाँ एक सिंगल क्रोशिया फिर अब यहाँ एक सिंगल क्रोशिया फिर एक चेन और फिर यहाँ हम 10 टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे जिसे हम यहाँ बनाएं 10 डबल क्रोशिया यहाँ भी बना लेंगे इसी तरीके से यहाँ भी हम 10 डबल क्रोशिया बनाएंगे दिखिए यहां हमने 10 डबल क्रोशिय बना ली है, फिर एक chain बनाए और यहां एक single क्रोशिय है। फिर से यहां एक single क्रोशिय है, फिर एक chain और फिर यहां भी हम 10 टैम डबल क्रोशिय है। यहां हम फिर से 10 टाइम डबल क्रोशिय बना लेंगे इस तरीके से 10 डबल क्रोशिय बनाने के बाद इस जाली में एक सिंगल क्रोशिय बनाएंगे और फिर दूसरी साइड वाले दूसरी डिजाइन में हम फिर से 10 डबल क्रोशिय बनाएंगे इसी तरीके से हम पूरा लाइन क छोटा करके बनाई है, आप पूरे दर्वाजी के बराबर के पट्टी के अनुतार बना लेंगे, अब हम इसमें यहाँ पे लटकन लगाएंगे, दिखें इसके लिए हमने यह देखिए, आक का फूल बनाया है, जो सिव जी का फेबरेट फूल है, तो आप भी इसका वीडियो है, और अब हम यहाँ इसमें यहाँ पे बीच में इसे लटका देंगे, देखिए, आप चाहे तो मैंने हुआइट कलर में बनाई है, आप जिस कलर का तोरन बनाएंगे, उस कलर का भी बना सकते हैं, मैंने हुआइट में बनाई है, क्योंकि आक का फूल हुआइट या परप पर इस तरख से लटका देंगे और इसे कट कट देंगे अच्छे देखिए प्रेंट मैंने ये लटका लगा ली है आप भी इसे ऐसे ही बनाएं तो फ्रेंट आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेर करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें प्रेंट प्रें